दोस्तों, लॉकडाउन में भारतीय रेल अपनी सभी पैसेंजर ट्रेन्स की सेवाओं को बंद कर रखी थी। लॉकडाउन के लगभग 50 दिन बाद कल यानी दिनांक 12/5/2020 से रेलवे अपनी पैसेंजर ट्रेन्स की सर्विसेज शुरू करने जा रही है। ये सर्विसेज 15 पेयर ट्रेन्स के साथ शुरू होंगे, जो कि New delhi से स्टार्ट होंगी ट्रेन और देश के विभिन्न हिस्सों में जाएगी। सभी 15 ट्रेन फुल्ली एयर कंडीशन्ड रहेंगी। इनमें ना ही स्लीपर के कोई कोचेज होंगे और ना ही जनरल क्लासेस के एक भी कोचेज होंगे, यानी कि इनमें केवल फर्स्ट एसी, सेकंड एसी और थर्ड एसी के कोचेज ही लगे रहेंगे। फिलहाल अभी जो श्रमिक स्पेशल ट्रेन्स चलाई जा रही हैं उनमें हर कोच की क्षमता 72 पैसेंजर्स की है, पर सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए भारतीय रेल मिडिल बर्थ में एक भी पैसेंजर को सीट्स अलॉट नहीं की है और सभी श्रमिक स्पेशल ट्रेन्स में 54 पीपल ही ट्रैवल कर रहे हैं हर कोच में। तो ऐसा माना जा सकता है कि इन 15 ट्रेन्स में भी मिडिल बर्थ अलॉट नहीं होंगे। इन सभी ट्रेनों की बुकिंग आज 11 मई 2020 को शाम 4 बजे से शुरू की जाएगी। दोस्तों, लॉकडाउन के पहले चरण के बाद रेलवे बुकिंग एक्सेप्ट कर रही थी। उस समय रेलवे सीनियर सिटीजन्स के सीट पर किसी भी प्रकार की कोई रियायत नहीं दे रही थी। तो ऐसा एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि इन सभी 15 ट्रेनों में भी सीनियर सिटीजन्स की सीट्स पर किसी प्रकार की रियायत नहीं दी जाएगी, ताकि जो बुजुर्ग लोग हैं वे अति आवश्यक होने पर ही यात्रा करें, अन्यथा अपने अपने घरों में सुरक्षित रहें। अगर आपने indianrailways की मेट्रो ट्रेन सर्विसेज यूज़ की है तो आपको मालूम होगा कि जिस पैसेंजर के पास टिकट रहती है वही केवल प्लेटफॉर्म पर जा सकता है मेट्रो ट्रेन को बोर्ड करने के लिए। ठीक उसी प्रकार से भारतीय रेल भी इन 15 ट्रेनों में यही सिस्टम लगाया है। जिस भी यात्री के पास कंफर्म टिकट होगा ट्रेन का, वो ही केवल प्लेटफॉर्म पर आ सकेंगे। उनके अलावा उनको छोड़ने अगर कोई रिश्तेदार या कोई मित्र आते हैं अलविदा करने, तो उनको प्लेटफॉर्म पर एंट्री नहीं दी जाएगी। इसके साथ ही सभी पैसेंजर्स को फेस मास्क पहनना अति आवश्यक है और उनको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना होगा और इसके साथ ही सभी पैसेंजर्स की स्टेशन पर एंट्री के वक्त स्क्रीनिंग होगी। रेलवे जिन 15 स्टेशनों के लिए ट्रेन चला रही हैं, अगर आप ध्यान से देखें तो नई दिल्ली से इन सभी स्टेशंस के लिए राजधानी एक्सप्रेस भी चलती है। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि ये राजधानी या उससे भी सुपीरियर ट्रेन्स होंगी, क्योंकि इनमें जो स्टॉप्स लगाए गए हैं वो राजधानी एक्सप्रेस से भी कम है। तो आप कह सकते हैं कि एक तरह से कि ये duronto एक्सप्रेस है जो कि दिल्ली से अलग-अलग जगह को कनेक्ट करेंगी with a limited number of stops, जैसे कि duronto में रहते हैं 2-3 स्टॉप्स ही रहते हैं, उसी प्रकार से। आइए एक एग्जांपल देखते हैं।
इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं नई दिल्ली से बिलासपुर राजधानी एक्सप्रेस जो चलती है उसका शेड्यूल। उसके शेड्यूल के हिसाब से उसमें 10 स्टॉप्स हैं, पर अब जो स्पेशल ट्रेन चलाई जा रही है उसमें केवल 4 स्टॉप्स रहेंगे, झांसी, भोपाल, नागपुर और रायपुर। ठीक उसी प्रकार नई दिल्ली से मुंबई सेंट्रल के बीच चलने वाली राजधानी एक्सप्रेस में टोटल 6 स्टॉप्स हैं, पर अब जो स्पेशल ट्रेन नई दिल्ली से मुंबई सेंट्रल के बीच में चलेगी उसमें केवल 3 स्टॉप्स हैं, कोटा जंक्शन, रतलाम जंक्शन और वडोदरा जंक्शन। तो इससे एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जो इन ट्रेन्स की फेयर होंगी वो राजधानी और duronto के बीच की फेयर होंगी। इन सभी ट्रेनों में पेंट्री कार होंगे या नहीं, इस पर अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। पर मेरा ये सुझाव है, अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो सेल्फ प्रिपेयर्ड फूड ही लेकर चलें और अति आवश्यक न होने पर कृपया यात्रा न करें।